अपने अंतर पड़ता जाता, पच्छतर वर्षों की नहिनत से अपनी अलब पहचाण बनाता, याद को शहादत दीरों की गर्व से है भर जाता, सहेजी अपनी सांस्विती को अपरत महक्सों बनाता, किसी राष्ट का भवेशों तभी हुच्वर होता है जब वो अपने अती के गर्व से पलपल जोड़ा दिता है, भारत के पास गर्व का देके ही के समर्द एतिहासिक और सांस्वितिक विरासत का अताव बंडार, अपनी इसी एतिहासिक, सांस्वितिक, राष्टी छेपना के साक्षी बनने के लिए प्रभान पत्री रड़ेट पूनी जी ने आजादी का अमर्द महुत सब कार्प्रम का दुभाटन है। आजादी के लिए अपनी राजमीती चंपाने के लिए, साक का सारण नतर आती है। करी जो देश के लिए कुछ करने के लोग है, उसर्फ अपने लिए ही करने है। एक सरकारी चप्रासी भी रष्टाचार करते करोर मती हो रहा है। आज भी देश की जन्ता, स्क्वास, भोगार, सिक्षा एवन मूलपूत सुगनाओं से परिशान है। 15 अगस्ट 1947 को देश आजाद हुआ। देश के आजाद हुने के बार भारत में निरत्तर विकास हुआ। पानी, सिक्षा, बिज्री, चिकित्ता, सरक आधी में विकास हुआ। कंप्यूटर कांती में भी विकास के कती हुआ। पूर्व राष्ट्पती अधुल कलाम जी ने कलतना की थी और कहा था कि 2022 तर भारत एक विक्सित राष्ट हुआ। यह सही है कि आजादे के बाद हुआरे देश की अट्परिस्ता में सुधा रहा है। आंत्रिक चेट में, सिक्षा चेट में, खेम हुद के चेटरे में उपलग्दियां हसे लिए। इसमें बावजूद आज भी समाज में संकीरता से अपने ही उगरपाई। आज भी देश में महिला पूरी तरह आजाद नहीं है। महिला हत्या चाथ बढ़ रहा है। कोरोना कार्मिया सारे विष्व में के सामने प्रतिक्ष सित्धी हो रहा है। कि आज में बार हर मानवत्ता को महाहारी के संकर से बाहर निकालने में वैक्सीन निर्मार में एक चशक को दुखारण देया। जिसने ना केहल अपनी अपितु पुरे विष्व के अनेक देशों की जन्ता की स्वास, रक्षा के लिए भर सर्क प्रयास किये। तब कोरोना वैक्सीन उपला की करा। भारत की उपलिदिया आज सिर्फ हमारे अपनी नहीं। बल्कि ये पूरी दुनिया पो रोश्नी दिखाने बानी है। पूरी मानकता को उमीद जगाने बानी है। हम भागे चाहें विदेश में हो या देश हो। हमने अपनी महनत से खुद तो सावित किया। हमें गर्द है। हमने अपने संबिदा हमारी नोकत परांपराओं पर गर्द है। भारत नोकत के बजबूती देते हुए आगे बढ़ा है… भारत की आत्मिकरपत है, से ओरोश हमारी विकास लाँत्रा पूरे दुनिया में विकास लाँत्रा देने की काथी देरा। आयोपे और प्राक्षिनिक चिकित्सा में कुछ विशेश कांग दिया जाए। राज़िएती कुरूप से हम खले ही स्वतन हैं, लेकिन बौधिक एगनमांसी कुरूप से अभी भी गुला हुए। देश की साथ प्रतिशत जनसंख्या की जीविका का सादन अभी प्रिशीत है। पर अब भी उनकी स्थिती के को एक खास उभाद की आए। और आए दे उनकी आत्माद्या की ख़वर सामने आए। यूदो सर गौर गौर उनके लिए बड़ी प्रतार की ओजनाय संचाने थे। पर उनको सही तलीकी से प्रियाणवन में नहीं कुछाए। देश के अक्वी गूप प्रताय चलते थे। और हम पुण तलीके से अप्डी आजाद नहीं कुछाए। यूदुब पड़े संघर्ष और पड़े बड़ी जानों की बात हमने 15 अगर 277 को अंग्रेजों से आजादी तो पाली। परंतु आजादी के साथ कशिक बात की हमारी आजादी अदूरी सी नजर आती। हमारा लग्वा प्यारा महरत देश अप्डी वितार के उस स्ट्रट से को सो दूर है जिसको सपना हम सजाए को। देश के सभी शेक्रों में प्रगती हुई है पर अप्डी वैश्विक पैवाने वर हम साथी फिश्रों प्रटीत हुए। खेत का विश्रों नक्सल प्रभादी इलग्णों में आज भी वहां सामान इनावरे अपने मौनिक अदुदार काने से बन शेक्ता हुए। पांचलास कश्मीली पंडे अभी अपनी मून गिवास पांचलानी लोगता है। और देश की समस्या दोश्बू, सिक्षप्रणाली और सरकार का वारादी जाड़ी वाली निम्ज साथी स्वास सुद्याएं। जिसे देश की अधिकांस जल्दा सुच हुए। अगले 25 वर्षों के लिए खारत पुनाफिष्ट गुरू बनने के लिए संकल्प के साथ शताथी संकल्प का विमोचन किया गया है। जो 2045 तब आजादी के सौ साल कुर्ण होने के पाब खारत वारा में धाड़िक नक्षों का प्राप्रवीदू मिर्देश कर गया। हमें मात 450 करोड के बज़टे साथ अपने पहले ही प्रयास में मंगल यार को सपड़ किया। मिशन के तरफ हारत अपना पहला मानवयुक्त अंत्रिश अभियाट भेजेगा। 2030 तक हारत स्वायटो स्पेस स्टेशन को अंत्रिश में सापिक करें। भारत स्वायटो स्टेश का बारत दर्शन करने का कालियत है। पर जरूरत है उसे पहचाननी की और उप्योग करने की। बस कुछ पंदियों की साथ मैं कि ये बारे को दिरांग देना चाहने ही। अम्रित कमस्व में लिए अंगडाई है। या तो आजादी की बदाई को पच्छतर वर्ष बीद गए आजादी को वहयात्रा अब समको याद दिलाने है।